जन्म से पहिले बिटिया ओढ़ेली रे कफनवा, जन्म से पहिले बिटिया ओढ़ेली रे कफनवा, माई बाबू बनल दुश्मनवा, गर्भे में मारे जान।
सब
कर खुनवा कही रे हउए, सब कर खुनवा कही रे हउए, धारा मामा अलगा अलगा, दारू न पीना भैया पागल फिरोगे तुम बाजार में, रोते रहेंगे बच्चे पत्नी रहेंगी इंतजार में।
हम्म हम्म वाह। ये देखिए सलोनी है और सलोनी के बगल में एक बकरी भी है, तो ये बकरी भी चराने जाती हो?
नहीं सर।
क्यों बकरी चराने क्यों नहीं जाती हो?
बकरी चराते तो हम आज यहाँ तक थोड़ी ना पहुँचते।
अरे वाह क्या बात है, बकरी चराती तो यहाँ तक नहीं पहुँचती, है ना?
हाँ, और आप लोग मेरे घर थोड़ी नहीं आते।
क्या बात है, <laughs> देखिए शानदार बात बोली। अगर बकरी चरा रही होती तो हम यहाँ पर नहीं आते। और सब
देखलन कि माने गरीब बान त तनी एगो दे दही कोलनी के घरो बन जाए।
हम्म हम्म
बुनी पानी के त दिन आवेला त हमनी के बैठ बैठ के बिहान करी ना जा।
हम्म पूरा सर वो छत से पानी टपकता है।
हम्म सर। हाँ, कपड़ा पे पानी टपकत रहला सर जी।
हाँ। बिहार के रोहतास के अलीनगर गांव के एक ऐसी लड़की जिसका नाम सलोनी कुमारी है और ये रातों रात वायरल हो गई। ये इतना अच्छा गाती है कि रातों रात वायरल हो गई। आज मैं इसके घर पर आया हुआ हूँ और इसको सुनाने वाला हूँ कि कैसे गाती है। देखिए इसका यही घर है, एक छोटा सा घर है, खपरे का घर है और घर भी है तो सरकारी ज़मीन में है। सरकारी ज़मीन में एक घर बना हुआ है और अ, इनके मम्मी भी हमारे साथ अभी हैं और सलोनी है। पापा अ, कहाँ गए हुए हैं?
काम पर गए हैं।
पापा काम करने गए हैं और अभी ये स्कूल से आई है और हम अभी इसके घर पर आए हुए हैं। आ, सबसे पहले हम इनके मम्मी से बातचीत करते हैं। आ, इनके पापा क्या करते हैं?
मजदूरी।
मजदूरी करते हैं।
हाँ हाँ।
आप क्या करती हैं?
केकरो में सोहनी रोपनी क के ये बाबू मैया के
हम्म
पेट के भोजन के जुटावत हैं।
हम्म हम्म हम्म
कुछ पापा कमालन त जुटाला।
हम्म हम्म
यह सब पढ़ाई लिखाई होता और कौची सर जी।
हम्म। तो आप दूसरे के खेत में मजदूरी करती हैं, उसके बाद इसको पढ़ाती हैं।
हाँ। हाँ सर जी, दूसरे के खेत में मजदूरी करके।
हम्म। तो आपका ये जो घर है ये आपका अपना ज़मीन में है?
ना सर जी, बिहार सरकार में सास ससुर बिहार सरकार में बनैले बान त हमनियों के बाबू माई यही में कैलन त यही में हमनी रहिला।
हाँ। हम्म हम्म।
हाँ, बिहार सरकार में।
तो सरकार की तरफ से आवास योजना नहीं मिला?
ना सर जी, अभी तक ले कहाँ कहाँ के मुखिया जीतलन आ तबो ना देखलन कि मने गरीब बा त तनी एगो दे दही कॉलोनी के घरो बन जाए।
हाँ। हम्म हम्म।
बुनी पानी के त दिन आवेला त हमनी के बैठ बैठ के बिहान करी ना जा।
हम्म।
हम्म सर।
पूरा सर वो छत से पानी टपकता है।
हाँ कपड़ा पे ले पानी टपकत रहला सर जी।
हाँ।
का करल जाए एही में त हमनी के बेचैन हइन जा त का घर बनावल जाए बाबू मियाँ के भी भोजन चलावल जाए कि घर बनावल जाए।
हम्म। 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 अब ये मालूम है कि नहीं कि आपकी बेटी है जो पूरे देश में लोग इनको देखे हैं, पूरे देश में वायरल हो रही है।
ठीक है सर अबो से एथी हो जाए त ठीक न बा।
हाँ हाँ। हाँ। चलिए अब ये देखिए सलोनी है और सलोनी के बगल में एक बकरी भी है, तो ये बकरी भी चराने जाती हो?
नहीं सर।
क्यों बकरी चराने क्यों नहीं जाती हो?
बकरी चराते तो हम आज यहाँ तक थोड़ी ना पहुँचते।
अरे वाह क्या बात है, बकरी चराती तो यहाँ तक नहीं पहुँचती, है ना?
हाँ और आप लोग मेरे घर थोड़ी नहीं आते।
क्या बात है। <laughs> देखिए शानदार बात बोली, अगर बकरी चरा रही होती तो हम यहाँ पर नहीं आते। और सबसे बड़ी बात है इनके माता पिता को कि देखिए अभी पिताजी इनके अभी मेहनत कर रहे हैं, कहीं मजदूरी कर रहे हैं, तब जा कर के ये स्कूल में पढ़ने जा रही है। और इनकी माँ जो अभी आई है, अभी खेत में से किसी के काम करके आ रही है, मजदूरी करके आई है, है ना बाबू?
जी सर।
गाना इतना अच्छा गाती है ना कि आप सुनेंगे तो बस सुनते ही रह जाएंगे। थोड़ा सुनाए दो।
नशा न करना मान लो कहना, प्यारे भाई बहना होगी बड़ी खराबी, होगी बड़ी खराबी। नशा में डर है, नशा जहर है, जीते जी मर जाना होगी बड़ी खराबी, होगी बड़ी खराबी। दिन प दिन बिगड़ल जाता रूपवा के दासा, नासा छोड़ब की ना। तोहरे फिकिरिए भैनी गलल बतासा, नासा छोड़ब की ना। दारू न पीना भैया, पागल फिरोगे तुम बाजार में।
वाह।
रोते रहेंगे बच्चे, पत्नी रहेंगी इंतजार में। बिकेगा गहना फिर क्या कहना, दर दर ठोकर खाना होगी बड़ी खराबी, होगी बड़ी खराबी। नशा में डर है, नशा जहर है, जीते जी मर जाना होगी बड़ी खराबी।
वाह, कितना शानदार गाती है। नशा न करना, हाँ मान लो कहना, बहुत अच्छा संदेश दे रही है पूरे बिहार वासियों को, क्योंकि बिहार में शराबबंदी है और शराबबंदी होने के बावजूद भी लोग शराब पी रहे हैं और शराब पीने से कितने लोग की जान भी चली गई है।
मान लो।
छपरा में हाल फिलहाल में सैकड़ों लोग मर गए शराब पीने से। और यही संदेश है बिहार वालों को भी, भी समझने की ज़रूरत है और इस चीज़ पर फॉलो करने की ज़रूरत है कि शराब पीना पी शराब पियोगे तो मरोगे, शराब है खराब इसलिए उसको पीने से कर दो इनकार। एक कहा कविता मैं ही लिखा था। आपको मिल जाए दूध तो आप कर लीजिए उसको हाथ जोड़कर कबूल, अगर मिल जाए आपको शराब तो कर दीजिए उसको पीने से इनकार। शराब है कितनी खराब फिर भी लोग पीने के लिए कर देते हैं एक दूसरे से मार, और जो इसके हो जाते हैं शिकार उसके जीवन जीने का बच ही जाते हैं दिन ही दो चार। अब पूरा सुनना होगा अगली बार। आ, और कोई गाना सुनाओ।
सब कर खुनवा कही रे हउए, सब कर खुनवा कही रे हउए, धारा मामा अलगा अलगा बा, धारा मामा अलगा अलगा बा।
हम्म। हम्म।
केहू बाबू माई के चरनिया के धोवे, केहू के बाबू माई दिन रात रोवे। माई के ममता कही रे हउए, माई के ममता कही रे हउए, लाला नवा अलगा अलगा बा, लाला नवा अलगा अलगा बा। हीरा जनम पवला सुंदर तन हो, तब काहे एतना बा गंदा तोहर मन हो। सब कर नहिया कही रे हउए, बिचारवा अलगा अलगा बा, बिचारवा अलगा अलगा बा।
क्या बात है, बहुत बढ़िया। देखिए आप ये धर्म अलग अलग भले ही है लेकिन विचार अलग अलग भले ही है लेकिन सबका खून एक ही है। आ, आप भी गाती हैं गाना?
ना सर जी हमरा ना गावे।
गीत गाने आता है कि नहीं?
ना सर जी हमरा गाना ना गावे ना।
ना गाने आता है। गीत उतनी गाने आता है?
ना सर जी।
नहीं।
ना।
अच्छा, तो ये घर में रहती है तो घर में भी गाते रहती है?
ना सर जी घर में पापा आवलन त गावलन त इहे।
अच्छा, पापा के साथ में गाती है?
हाँ।
आपके साथ नहीं गाती?
ना।
अच्छा, पापा स- ये सीखी कहाँ से? कहीं तो सीखी होगी।
हमारे पापा मतलब गाते थे तो हमको भी अच्छा लगता था, तो वो जैसे जैसे गा रहे थे तो हम भी वैसे वैसे गाने लगे फिर।
हाँ। हाँ। क्या बात है, पापा गाते थे?
हाँ सर जी।
थोड़ा बहुत गाते थे।
गाना गाते थे कि ऐसे ही गांव में कुछ कुछ?
नहीं नहीं ऐसे
ना सर जी गाना गाना जैसे कौन
तो कैसेट निकाले हुए हैं, एल्बम?
नहीं नहीं
हाँ।
नहीं।
मतलब अपने घर में ही गुनगुनाते रहते थे।
हाँ, अच्छा अच्छा।
हाँ।
तो एक गाना और सुनाओ हमारे दर्शकों को, आ, कोई जो समाज से जुड़ा हुआ हो, आ, दहेज प्रथा पर कोई गाना सुना सकती हो?
हम्म।
हाँ, छोटा सा और बहुत बढ़िया गाना, ठीक है ना?
देखिए कितना अच्छा गाती है दहेज प्रथा पर गाना, आप लोग सुनिए ध्यान से।
जन्म से पहिले बिटिया ओढ़ेली रे कफनवा, जन्म से पहिले बिटिया ओढ़ेली रे कफनवा, माई बाबू बनल दुश्मनवा, गर्भे में मारे जानवा, उगे से पहिले सूरज पे लागी गईले गरहनवा, उगे से पहिले सूरज पे लागी गईले गरहनवा, माई बाबू बनल दुश्मनवा, गर्भे में मारे जानवा।
क्या बात है, सुन लीजिए, सुनने के बाद रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आ, क्या बनना चाहती हो?
हमको सिंगर बनना है।
बस सिंगर ही बनना है और कुछ नहीं?
हाँ।
तो सिंगर बनने के लिए बहुत अच्छा गाना पड़ता है, जैसे गा रही हो सिंगर बन जाओगी।
जी सर। जी सर।
और ये सिंगर बनना चाहती है, आप चाहती हैं कि हमारी बेटी सिंगर बने?
हाँ सर, हमार बेटी सिंगर बने।
चाहती हैं?
हाँ सर।
क्या बात है, बन जाएगी सिंगर। तो जितने भी लोग देख रहे हैं, खास करके स्टूडियो वाले लोग, आपसे रिक्वेस्ट है कि ये सिंगर बनना चाहती है, बहुत अच्छा गा रही है, आप लोग को भी अच्छा लग ही रहा है। तो मैं ये चाहता हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि ये अच्छा करे, पूरे देश विदेश में नाम करे, तो आप इनको आगे बढ़ाइए, इस लड़की को आगे बढ़ाइए। जब हम आप इसको दिखलाने के लिए पटना से आ सकते हैं, तो आप लोग भी इसको अपने स्टूडियो में गाने का मौका दे सकते हैं। और बहुत सारे हमारे भी मित्र स्टूडियो खोल करके बैठे हुए हैं। तो भाई साहब देखिए, आप देख रहे हैं ना टैलेंट, ये टैलेंट दबा हुआ है। देखिए कितना छोटा घर है, ये इतने छोटे से घर में रह रही है। और इस लड़की को वायरल करने वाले भी हमारे साथ हैं। सर आइए ना, देखिए सर हैं और इसके स्कूल के प्रिंसिपल हैं, प्रधानाध्यापक हैं, और ये इसको पढ़ाते भी हैं और साथ-साथ में एक वीडियो बना करके दिखलाए हैं। ये इनका स्कूल एक ऐसा स्कूल है जो पूरे ये जिला का सबसे नंबर वन, नंबर वन स्कूल है, पूरे जिला का सबसे नंबर वन स्कूल है, रोहतास जिला का स्कूल जो है, आ, क्या नाम उसका सर? स्कूल मध्य विद्यालय पतलू का।
मध्य विद्यालय पतलू का।
सर एक बार फिर से अपना नाम बता दीजिए।
अनिल कुमार सिंह मेरा नाम हुआ।
अनिल कुमार सिंह। सर के बारे में क्या कुछ कहना चाहती हो सलोनी?
हम हमारे सर बहुत अच्छे हैं, अपने कार्यक्रम में हमको कहीं कहीं ले जाते थे गाना गाने के लिए।
हाँ। हम्म। हाँ।
उनको मैं बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहती हूँ कि उस उन्होंने मेरे को इतना आगे बढ़ा दिया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा, तो एक बात और बताओ, कौन से क्लास में पढ़ती हो?
एट क्लास में।
एट क्लास में।
चलिए, एक क्लास में पढ़ती है। कैसी पढ़ने लिखने में कैसी है?
पढ़ने लिखने में ठीक है, जनरल जैसे बच्चे होते हैं पढ़ने लिखने में ठीक है।
हम्म। हम्म। ये चाहती तो है कि हम सिंगर बने।
तो उसके लिए हमारे तरफ से जो भी सहयोग होगा कहीं
आज तो आप ही का सहयोग है जिसकी वजह से हम यहाँ पर आए हैं। और हाँ।
नहीं तो देखिए ये तो अब बेटी हम लोग की हो गई, तो कहीं अगर सासाराम जाना हो या फिर पटना जाना हो या जहाँ कहीं भी जाना हो बच्चे को, तो मैं इसे लेकर के जाऊंगा और इसके लिए मैं सक्षम हूँ और अपने खर्च पर लेकर के जाऊंगा बच्ची को।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। क्या बात है, बहुत बढ़िया।
बिल्कुल।
देखिए इसके बकरी को जो है ना ये दुख लग रहा है कि इसको हमको चराने के लिए जाना चाहिए था और आप इसको सिंगर बना दे रहे हैं।
नहीं, कोशिश तो होगी। देखिए प्रतिभा को छुपाया नहीं जा सकता है और गरीब के घर में भी गुदड़ी में जैसे लाल होता है, तो गरीब के घर जो अगर इतना सुंदर आवाज़ स्वर कोकिला जैसा है इसका, तो इसके प्रतिभा को लोगों के सामने लाना चाहिए हम लोग को।
हम्म। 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 बिल्कुल लाना चाहिए। ये सही में बहुत ये इतना गुदरी के लाल है और ये जरूर नाम रोशन करेगी, ये मेरा दावा है।
बिल्कुल।
फिलहाल के लिए इतना ही। आप देख रहे थे CKTV India news chitranjan kushwaha के साथ आ, ये सलोनी के घर से। नमस्कार, जय हिंद।